हाय गाइज, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, दिखा दिखाऊंगा भी कि कैसे आप रोज़ाना सिर्फ अगर आपके पास पोर्टफोलियो 200 से 300 मैक्सिमम 500 डॉलर का भी पोर्टफोलियो, तो आप डेली आप उससे कम से कम भी 50 से 100 डॉलर कैसे अर्न कर सकते हैं future trading के साथ, वो भी कंप्लीट स्ट्रेटजी के साथ, और किसी से कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको अगर आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं तो। ये स्ट्रेटजी सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर वालों के लिए है, वो भी 5 मिनट टाइम फ्रेम के अंदर हम इसको खेलने वाले हैं, जो कि आपको बहुत ही इंस्टेंट रिजल्ट देगी। पूरी वीडियो के अंदर आपको ये भी बताया जाएगा कि आपको लेवरेज कितनी लेनी है और आपको इसको परफॉर्म कैसे करना है, साथ के साथ आपका प्रॉफिट टारगेट इसके हिसाब से कैसे रहेगा और कितना तक रह सकता है। तो जो स्ट्रेटजी आपको बताने वाला हूँ इसमें मिनिमम अगर प्रॉफिट टारगेट की बात करें तो मिनिमम 5% से लेकर 20% का हम एक एक्सपेक्टेड टारगेट लेकर चलते हैं, और बाकी टारगेट अगर हमारी पोजीशन के दिशा में जा रहा है और उसके आगे भी बढ़ता जाता है तो ये तो हमारे लिए वारे न्यारे हो जाएंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम यही चर्चा करने वाले हैं, यही आपको चार्ट के थ्रू दिखाने वाले हैं। अगर आपने tradingview के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी तरह के इंफॉर्मेशनल टेक्निकल एजुकेशनल वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी ज़रूर दबाइएगा। साथ के साथ हमारे टेलीग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं। सीधा आपको अब मैं आपको ये चीज़ दिखाने वाला हूँ कैसे आप कर सकते हो। सिंपली हम पहले तो टाइम फ्रेम, कोई भी कोइन हो जिसका हमें आपको करके दिखाना है, ठीक है, कोइन सेलेक्ट कर लीजिए और टाइम फ्रेम चूज करेंगे सिर्फ 5 मिनट। ये स्ट्रेटजी बड़े टाइम फ्रेम पर ठीक से वर्क नहीं करेगी, ठीक है। बाकी आपको मैं इसमें स्पोर्ट वालों के लिए भी बताऊंगा कि आप उसमें कौन सी स्ट्रेटजी का यूज़ करें तो आपके लिए उसमें भी थोड़ा फ़ायदा हो सकता है बिना किसी भी पेड ग्रुप को ज्वाइन किए हुए। तो सिंपली एक एग्जांपल ई एन एस कोइन को ही ले लेते हैं। चलिए ई एन एस कोइन पे जाएं, मैं आपको पहले कुछ सेटिंग्स करके दिखाऊंगा जिस सेटिंग के बेस पर आप इसको करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप नीचे देखिए मैंने स्टोकेस्टिक इंडिकेटर लिया हुआ है। सिंपली यहाँ जाएं, स्टोकेस्टिक, देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला सबसे पहले फ्री है, 3 इंडिकेटर आप फ्री यूज कर सकते हो, पर आपको फ्री यूज करने के लिए tradingview के अंदर कोई भी पैसा नहीं देना है। पहली बात तो रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप जब तक इसमें ईमेल आईडी से रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे आप इंडिकेटर यूज़ नहीं कर पाएंगे। पहले आप 3 इंडिकेटर नॉर्मल इंडिकेटर यूज़ कर पाते थे बिना रजिस्ट्रेशन किए हुए, पर अब इन्होंने बंद कर दिया, आपको इसके अंदर रजिस्ट्रेशन ईमेल से करना होगा। केवाईसी की जरूरत नहीं होती कि आपको अपना आधार या पैन कार्ड जमा करना हो। अब जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो यहाँ पर इंडिकेटर सेक्शन पे जाएं, यहाँ पर आपको स्टोकेस्टिक जैसा आपको बताया गया था, आप इसे सेलेक्ट करें, ठीक है। आप जैसे इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरीके का नीचे आपको यहाँ पे दिखाई देने लग जाएगा। मैंने इसके अंदर थोड़ी सी चेंजेस किए हैं ताकि थोड़ी सी लाइनों को मोटी कर दिया है, दिखा देता हूँ आपको। आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पर सीधा डबल क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई दे जाएगा, के लाइन, डी लाइन, मतलब फास्ट लाइन, स्लो लाइन। तो मैं ऊपर जो फास्ट लाइन है मैं इसको ग्रीन कर लेता हूँ, थोड़ी सी मोटी कर ली, इससे मोटा पतला कर सकते हैं लाइनों को, देख रहे होंगे आप यहाँ पर मोटी होती जा रही है, पतली होती जा रही है। और नीचे की रेड लाइन मैं इसको भी मैंने इसी तरीके से मोटा पतला कर लिया है, ठीक है। बाकी ऊपर 80 पे नीचे 20 का लेवल होता है, यानी कि 80 से ऊपर आपका ओवरबोट जोन एक तरह से या फिर ओवरसोल्ड जोन हो जाता है, करीब करीब ये माना जाता है। बट आपको इसके स्टोकेस्टिक के लिए भी मैं आपको पूरी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, जो, जो लोगों के अंदर मिथ है कि ओवर 80 से ऊपर जाने के बाद ओवरबोट हो गया, यानी कि अब यहाँ से सेल होने वाला है, या फिर इसके नीचे 20 के नीचे चला गया तो यहाँ पे ओ सॉरी ओवर ओवरसोल्ड हो चुका, अब यहाँ से बाय होने वाला। कई बार आप ऐसी पोजीशन पर बाय या सेल करने पर आपको काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है। तो अब सिंपली इसके इस इंडिकेटर को लेने के बाद हम दूसरा इंडिकेटर लेंगे पी जगह, बाकी में एक इंडिकेटर आपको और लेना है, ठीक है, वो हमारा है ईएमए, ठीक है। यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगा ईएमए क्रॉस, पर हम एक्चुअली उसके अंदर सिर्फ यूज करने वाले सिर्फ सिंगल का, ठीक है। ईएमए क्रॉस 250 करके आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, ईएमए क्रॉस करके आपको यहाँ पर कहीं पे आपको ज़रूर दिखाई देगा। एक्चुअली मैं उसको काफ़ी यूज कर चुका हूँ, ये दिखाई क्यों नहीं दे रहा है। आप यहाँ पे देखोगे ईएमए क्रॉस 5200, ये आपको टॉप पे ही दिख जाएगा एक्चुअली में, ठीक है। सॉम्स का इसे सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। ये आपको बोल रहा तीन इंडिकेटर से ज़्यादा आप यूज नहीं कर सकते, मैंने किया हुआ है, मैंने एक्चुअली इनको हाइड किया हुआ था, ये देखिए इस बटन से हाइड कर रखा था। देखिए आपको इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए स्टोकेस्टिक के अंदर बेशक आप कुछ ना छेड़े, एज it is छोड़ दें, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे ई एन एस टोकन को मैंने खोला हुआ है, को, टोकन कोई भी होता हम यहाँ पर इसके हिसाब से बात करेंगे। देखिए आपको जो ई एम ए, आपको यहाँ पर जो आपको ई एम ए दिखाई दे रही है, एक्चुअली इसे चेंज कर लेते हैं, ई एम ए क्रॉस ये रही, मैंने सेलेक्ट किया, इसे हटा दिया। ये देखिए आपको यहाँ पर ई एम ए क्रॉस आ गई है। देखिए ये एक नीली और एक लाल लाइन आ गई है। आप चाहें तो हम हमेशा ऊपर वाली लाइन को ग्रीन रखते हैं, नीचे वाली लाइन को रेड रखते हैं, ताकि ये हमें, और इसको हम ब्लैक कर लेते हैं साइन, ताकि हमें थोड़ा सा अच्छा सा दिखाई दे। देखिए ताकि आपको यहाँ पे प्लस का निशान दिख रहा है, जहाँ पे क्रॉस ओवर या क्रॉस डाउन हो रहा है, उस तरह के जोन को हमें अच्छे से आइडेंटिफाई करने में आसानी हो, ठीक है। अब चलते हैं, देखिए अब यहाँ पर जब भी आपको इस तरह का एरो दिखाई दे, यानी ग्रीन नीचे की तरफ दिखाई दे, तो समझ लीजिए आपका बुलिश साइन है, बट आपको बाय नहीं करना। बाय के लिए आपको कुछ और कंफर्मेशन भी लेनी है। फॉर एग्जांपल चलते हैं, देखिए अब हमारे पास कौन सी ये लाल लाइन है 200 ईएमए की, ये हरी लाइन है 50 ईएमए की। 50 ईएमए की लाइन को हम इसमें से गायब कर देंगे, हम सिर्फ यूज करेंगे 200 ईएमए को, ताकि हमारे पास से जो ट्रैप होने के जो इसको ये फिल्टर कर सके। तो रेयर चांस है तो ताकि हमारा लॉस हो, ठीक है। अब चलते हैं हम, यहाँ पर आप देखोगे कि कभी भी आपको देखिए लॉन्ग और शॉर्ट दोनों सिनेरियो के अंदर बात करेंगे हम, ठीक है, क्योंकि आप future trading कर रहे हैं, पाँच मिनट टाइम फ्रेम आपको चूज करना है, ठीक है। मैं आपको कोई अच्छा सा सिनेरियो लेकर चलता हूँ, चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। हमें ये एक जोन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, देखिए आपको कभी भी इस तरह का एरो दिखाई देता है ग्रीन, आपको ग्रीन मतलब, और आपको वो एरो बन रहा हो 200 ईएमए, जो ये लाइन आपको जो दिखाई दे रही है 200 ईएमए की जो लाइन है इसके ऊपर, ठीक है। जैसे मान लो इसने यहाँ पर एक कैंडल बना दी कि भाई इसने आपको इंटीमेशन दिया, नोटिफिकेशन देखे भाई यहाँ पर मैंने बाय का सिग्नल दे दिया है, बाय कर लो, ठीक है। बट ये बाय का सिग्नल एक तरह से अभी नहीं वैलिड नहीं है जब तक कि आपकी कोई भी फ्रेश कैंडल इस लाइन से ऊपर नहीं बनी। जैसे इसने इस लाइन के ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग दी और यहाँ पर एक कैंडल बनी, यानी कि और ग्रीन कैंडल होनी चाहिए अगर आप बाय के लिए बात कर रहे हो, क्योंकि देखिए यहाँ पर आपका ग्रीन कैंडल ये बनी। दूसरा आपका पहली इंडिकेशन ये मिली, दूसरी आपको इंडिकेशन ये मिला कि आपका 200 ईएमए की जो लाल लाइन है इसके ऊपर इसने कैंडल बनाई, ठीक है, यहाँ पर इसकी ओपनिंग हुई। दूसरी कंफर्मेशन, तीसरी, तीसरी कंफर्मेशन आपकी ये ग्रीन कैंडल होनी चाहिए, ठीक है। पहली कंफर्मेशन ग्रीन एरो, दूसरी कंफर्मेशन ईएमए से ऊपर बनी, तीसरी कंफर्मेशन कि इसके ऊपर आपको फ्रेश ग्रीन कैंडल दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पर ग्रीन कैंडल जो आपको दिखाई दे रही है, यानी कि आपको तीन कंफर्मेशन यहाँ से मिली, बट हम तब भी बाय नहीं करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा सा और नीचे। अब हम बात करेंगे स्टोकेस्टिक में। आप यहाँ पर देख रहे होगे स्टोकेस्टिक में जो ये आपको ग्रीन लंबी सी लाइन दिखाई दे रही है, ये है 20 की लाइन, ठीक है। और यहाँ पर ये 80, जिसे कहते, जैसे माना जाता है कि भाई 80 से ऊपर ओवर बोर्ड जोन हो गया, अभी यहाँ पर भाई नीचे गिरेगी, यहाँ पर ओवरसोल्ड हो चुका है, यहाँ पर नीचे आने के बाद लोग बाय करते हैं, ठीक है, ये माना जाता है। बट अब हम यहाँ पर इसको भी देखेंगे, एक एग्जाम्पल लेते हैं। हमने एक, मैं निशान लगा देता हूँ यहाँ पर, देखिए इसने हमें नोटिफिकेशन दिया इस कैंडल पर कि भाई यहाँ से बाय कर लो, बट हमें कंफर्मेशन कहाँ मिली जाकर यहाँ पर, यानी कि अब हम एमएसीडी को अगर देखते हैं, अगर हम एमएसीडी को देख, इस पे सॉरी हम स्टोकेस्टिक को देखते हैं तो स्टोकेस्टिक का जब तक ये इस ग्रीन लाइन से, यानी कि इस ग्रीन 20 की लाइन से ऊपर दोनों लाइनें और ऊपर से क्रॉस होकर ग्रीन ऊपर और रेड नीचे, यानी कि फास्ट लाइन जब इस स्लो लाइन को क्रॉस करके ऊपर की तरफ आ जाए और इस दोनों ग्रीन लाइन से ऊपर की तरफ रहे, यानी कि इस जोन पर, यहां पर समझने वाला खेल है। देखिए यहां पर इसने हमें इंडिकेशन दे दिया कि भैया एंट्री ले सकते हो आप, यानी कि ये दोनों लाइनें ऊपर आ चुकी हैं। और ये हमें कब पता चल रही है, ये हमें पता चल रही है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर हमें ये पता चली कि भाई इसने ग्रीन लाइन भी ऊपर आ गई और इससे अगली एक कैंडल पर आप देखोगे इस पॉइंट पर हमें इंफॉर्मेशन मिल गई कि हाँ भाई दोनों लाइनें अब हमारी इसके ऊपर आ चुके हैं, यानी कि हमें तीन पॉइंट पर हमें कंफर्मेशन दे चुका है स्टोकेस्टिक भी कि 20 की जो ये लाइन है, ठीक है, ओवरबोट की, सॉरी ओवरसोल्ड की, इसके ऊपर ग्रीन कैंडल आ चुकी है फास्ट लाइन, और उसके बाद रेड कैंडल भी इसके ऊपर आ चुकी है, और साथ में यहाँ पर हमारे पास क्रॉस ओवर भी हो चुका है, ठीक है, इस जोन पर।
तो हमें क्या कंफर्मेशन मिली, पहली लाल लाइन, दूसरी, तीसरी कैंडल इसके ऊपर बनी लाल लाइन के ऊपर ग्रीन कैंडल, तीसरी कैंडल कंफर्मेशन मिली। यहाँ पर स्टोकेस्टिक में हमें क्रॉस ओवर हुआ, ठीक है, नीचे की तरफ 20 से नीचे, पर दोनों कैंडल ऊपर आ चुकी है, दोनों लाइनें ऊपर आ चुकी है, फास्ट लाइन और स्लो लाइन, हरी और लाल, यानी कि हमें पाँच छः कंफर्मेशन, तीन नीचे से तीन कंफर्मेशन ऊपर से मिले। जब आपको इस तरह की कंफर्मेशन मिले ना, तो समझ लो भैया आपको कोई रोक नहीं सकता पैसे छापने से, ठीक है। टाइम फ्रेम पाँच मिनट का ही यूज करें। अब चलते हैं, देखते हैं मार्केट जाती कहाँ पर और हमें निकलना कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पर हम देखेंगे मार्केट जाती कहाँ तक है और हमें निकलना कैसे होता है, ठीक है। ये नहीं कि हम सेल करके तुरंत एग्जिट कर जाएंगे, नहीं। अब यहाँ पर भी हम कंफर्मेशन के साथ खेलेंगे, पर हम रिस्क नहीं ले सकते हैं। स्टोकेस्टिक की भी वीडियो देख सकते हो आप, जैसे इसमें डबल टॉप बना हुआ है तो डबल टॉप के बाद चांसेस होते हैं डंप होने के, तो वो एक सेपरेट पार्ट है, पर मैं आपको सिर्फ इसके बेसिस पर बात करने वाला हूँ, ठीक है। अब चलते हैं आगे। यहाँ पर आप देखेंगे, मैं इसको लेता हूं, यहाँ पर इसने हमें एरो दिया रेड का, यानी कि भाई बेरिश सिग्नल इसने हमें दे दिया है, रेड कैंडल बन चुकी है, ठीक है। अब हम इसको तो हमने देख लिया, बट ये क्या, ये तो लाल लाइन से ऊपर है ना अभी भी, तो हम यहाँ पर सेल थोड़ी ना करेंगे, क्या पता सेल कर दिया हमने, ये भाई वापस फिर प्राइस ऊपर चला जाए, इट इज पॉसिबल, बट हम इसको फिल्टर करेंगे और हम अपने फंड के साथ रिस्क नहीं लेंगे। यहाँ पर दोनों चीज चलेंगे। हम चलते हैं अब स्टोकेस्टिक में। स्टोकेस्टिक में हमने प्राइस देखा, भाई ये लाल लाइन से ऊपर आ चुका है, यानी कि ओवर बोर्ड जोन से ऊपर आ चुका है, यानी कि 80 से ऊपर चल रहा है, तो यानी कि थोड़ा सा हमें संभलने की जरूरत है, पर क्या पता प्राइस यहाँ से एक सडन फास्ट मूव भी ऊपर कर सकता है। साथ में हमने देखा यहाँ पर डबल टॉप भी बन रहा है, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क हो गया यहाँ पर हमें ज़्यादा, बट हम डबल टॉप की भी बात नहीं करेंगे। तो इसने हमें एक कंफर्मेशन दी, साथ में ये ओवरबोर्ड जोन पे रेड लाइन के ऊपर है, तो, तो हमें सेकंड कंफर्मेशन यहाँ से मिल गई, जैसे हमने नीचे से ली थी, ठीक है। तो हमें शॉर्ट यहाँ नहीं करना, हमें ये देखना है कि इसके क्रॉस ओवर हो चुका हो, जैसे यहाँ पर इसने हमें क्रॉस क्रॉस ओवर किया था, ग्रीन ऊपर रेड नीचे, यहाँ पर रेड ऊपर और ग्रीन नीचे हुई, और ये दोनों लाइन जैसे ही इस लाल लाइन से नीचे आई, यानी रेड ऊपर ग्रीन नीचे, इस लाल लाइन से नीचे आई 80 से नीचे, तो हम यहाँ पर हमें तीन कंफर्मेशन हमें यहाँ पर मिल गई, यानी कि एक कंफर्मेशन तो हमें इस कैंडल पर मिल गई, ठीक है, क्रॉस हो चुकी है नीचे स्टोकेस्टिक में, और दूसरी कंफर्मेशन हमें यहाँ पे मिल गई है, और हरी लाइन और लाल लाइन यहाँ पे, मतलब नीचे से हमें तीनों कंफर्मेशन मिल चुकी है। स्टोकेस्टिक ने हमें पूरी कंफर्मेशन दे दी कि भाई कर दो काम, शॉर्ट कर दो, या फिर आप एग्जिट करना चाहो, आपने लॉन्ग किया होता आप एग्जिट कर लो, इसका मतलब ये हुआ इसके हिसाब से। बट हमें एक कंफर्मेशन लाल लाइन से मिल गई है, ठीक है, यहाँ पे दूसरी कैंडल भी यहाँ पे रेड बनी, हमें यहाँ पर भी कंफर्मेशन दे रही है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, क्योंकि पर हमारी अभी क्वांटिटी इस लाल लाइन से ऊपर है, क्या पता यहाँ पर प्राइस सस्टेन करके वापस पंप हो जाता है और हम सेल करके बैठ जाते हैं, और क्या पता उसके बाद प्राइस अभी जो हमारा यहाँ तक जो लॉन्ग में जो प्रॉफिट बन रहा था, मान लेते हैं हमने यहाँ से एंट्री ली इस पॉइंट से, तो हमारा लॉन्ग में जो प्रॉफिट बन के निकल रहा था वो बन के निकल रहा था 2.93%। देखिए मैं थोड़ा सा इसे हटा देता हूँ, देखिए अभी बन के निकला हमारा 2.93%। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हमने 2.93% हमारे पास क्वांटिटी थी, हमने 5x leverage भी ली होती तो हम 14% के प्रॉफिट पे निकलते। हमारा प्रॉफिट का टारगेट ध्यान से समझ लीजिए 5% से 20% के बीच रहेगा इसके अंदर, ठीक है। अगर हाँ उसके बाद जैसे ही बीस पर, पाँच परसेंट अगर हमारा जैसे अभी इसके अंदर 14.65% है तो हम क्या करेंगे, 50% क्वांटिटी सेल कर देंगे। जैसे ही 10% से ऊपर का आपका प्रॉफिट हो जाता है, देखिए लेवरेज लीजिए सिर्फ 2x से लेकर 5x के बीच में, जैसे ही आपका 10% प्रॉफिट हो जाता है टेन और 50% क्वांटिटी सेल कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर तो हमारा ऑलरेडी चौदह पंद्रह परसेंट प्रॉफिट हो चुका है, पर फिर भी मैं बात करता हूँ अगर हमें इस तरह का सिनेरियो दिख जाए, बस हमारा लाल लाइन से ऊपर ही तो है टू हंड्रेड ई एम ए से, पर हमें यहाँ पे कंफर्मेशन दे चुका, नीचे भी कंफर्मेशन दे चुका, तो हम 50% क्वांटिटी यहाँ पे सेल कर देंगे। अब यहाँ पर हम देखेंगे, ये देखिए हमने 50% क्वांटिटी यहाँ पर सेल कर दी, इस पॉइंट पर हमारी 50% क्वांटिटी सेल हो चुकी है इस जोन पर, ठीक है। यानी कि अगर हमने यहाँ से लेके यहाँ तक हमने हंड्रेड डॉलर इन्वेस्ट किए होते, एग्जांपल लेते हैं, हंड्रेड डॉलर इन्वेस्ट किए होते, इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, लेवरेज होती हमारी एक एग्जांपल फाइव एक्स, ठीक है, ठीक है। तो अब हमारा प्रॉफिट यहाँ तक आते आते हमारा प्रॉफिट जो दिखा रहा है चौदह परसेंट के आसपास का, ओवरऑल एक अंदाजा लगा लेते हैं चौदह परसेंट का प्रॉफिट है, ठीक है। Profit till now in percentage forty percent, ठीक है, ये चौदह परसेंट का प्रॉफिट था। अगर हम फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी सेल सोल्ड कर देते हैं यहाँ पे, तो हमें कितना पैसा निकल कर आएगा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें कितना पैसा निकलेगा, मान लेते हैं अपने चौदह परसेंट, यानी कि चौदह हमारे यहाँ तक अगर एक साथ सेल करते तो हमें एक सौ चौदह डॉलर मिलते, ठीक है। बट हमने क्या किया, हमने एक सौ चौदह divide divided by two, fifty percent quantity sale की है ना हमने, तो एक तरह से तो हमें हमारे पास डॉलर कितने निकल कर आते हैं यहाँ पर आप देखोगे हमारे पास सत्तावन डॉलर हमें निकल गए, ठीक है। बैलेंस क्वांटिटी हमारे फिफ्टी, फिफ्टी सेवन डॉलर की क्वांटिटी अभी हमारी रनिंग में रहेगी, ठीक है। ये एक तरह से हमारे पास ये एक स्टेटस निकल कर आता है, ठीक है। अब हम एग्जिट कहाँ करेंगे, दूसरी पोजीशन भी आप यहाँ पे समझ लीजिए, ठीक है। सेफ साइड चलना है, प्रॉफिट भी मिस नहीं करना है और हम रिस्क भी नहीं लेना है। यहाँ पर ये दोनों चीज़ आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। काफ़ी मेहनत लग रही है दोस्तों इस वीडियो को बनाने में, प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा। अब हमारे पास जो 50% क्वांटिटी बची, यानी कि सत्तावन डॉलर की हमारी वैल्यू के करीब करीब जो क्वांटिटी बची है अभी इस प्राइस पर, पर प्राइस तो ये क्या हुआ यार, ये तो रिट्रेस करना शुरू कर गया। पर जैसे ही ये इस 200 ईएमए के लाइन के नीचे आ जाती है प्राइस और कोई रेड कैंडल दिखाई देती है, आप यहाँ पर एग्जिट कर जाएंगे। इस पोजीशन पर आप यहाँ पर इससे एग्जिट कर जाएंगे, इस पोजीशन पर आप यहाँ पर एग्जिट कर देंगे, जैसे ये रेड कैंडल पर एग्जिट कर देंगे। यानी कि आपको अब यहाँ से लेके और यहाँ तक इस पोजीशन तक आपको प्रॉफिट कितना दिखा रहा है, 0.95। मोटा मोटा हम एक परसेंट एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। तो अब यहाँ से हमने इसको इधर करा, ये हमारा पहला पार्ट था प्रॉफिट का, 50% क्वांटिटी का। और अब हमारे पास जो क्वांटिटी बची थी, हम तो ऑलरेडी सत्तावन डॉलर प्रॉफिट, ये, ये प्रॉफिट, ये मतलब हमारा ओवरऑल सात डॉलर का जो प्रॉफिट था सौ डॉलर इन्वेस्टमेंट करने के बाद अब हमारे पास जो बच रहा था, अब हमारे पास यहाँ पे एक परसेंट का प्रॉफिट है, यानी कि हमारे पास सत-, अ, क्या कहते हैं पचास डॉलर का एक परसेंट आप अंदाज़ा लगा लीजिए कितना होगा, यानी कि सिर्फ फिफ्टी सेंट के आसपास हमारे पास यहाँ पर प्रॉफिट बनकर बच रहा है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है, इससे ज़्यादा हमारे पास नहीं। रुकिए रुकिए एक चीज़ और, एक्चुअली हमारे पास हाँ एक परसेंट का प्रॉफिट है, हमारे पास पाँच की लेवरेज भी है, तो यानी कि हमारा यहाँ पर सीधा सीधा पाँच डॉलर, सॉरी पाँच डॉलर प्रॉफिट और हो गया। तो ओवरऑल हमारे पास ओवरऑल प्रॉफिट कितना बना हमारा, हमारा प्रॉफिट बनकर निकल रहा है करीब करीब सात डॉलर वो और पाँच डॉलर ये, seven plus five is equal to बारह डॉलर हमने ओवरऑल प्रॉफिट गेन किया इस, इस सिंगल ट्रेड से, ठीक है दोस्तों। ये, ये मैं यहाँ पर रख देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा हो गया है, थोड़ा छोटा कर देते हैं, थोड़ी सी कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक हो गई तो माफ़ कीजिएगा। जो मैं आपको करीब करीब जो समझाना चाह रहा हूँ करीब करीब आपका ये निकल कर आ रहा है, ठीक है। सॉरी ये अभी मैं समझ गया, यहाँ पर ढाई डॉलर, सॉरी ढाई डॉलर हमारा प्रॉफिट हुआ, यहाँ पर ढाई डॉलर प्रॉफिट होगा क्योंकि पाँच परसेंट और फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी डॉलर का पाँच परसेंट आपका ढाई डॉलर बनता है। तो यहाँ पर हमारा जो ओवरऑल जो प्रॉफिट हुआ हमारे पास हुआ नौ पॉइंट पाँच डॉलर का हमने प्रॉफिट गेन किया इन अ सिंगल ट्रेड, ठीक है, हम सिर्फ सिंगल ट्रेड से। और अगर हम यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक की पोजीशन का टाइमिंग देखते हैं तो हमें लगे चार घंटे पैंतालीस मिनट, जिसमें से करीब करीब आधे टाइम पर तो हमारी एक फिफ्टी परसेंट पोजीशन क्लोज हो चुकी थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि हमने इस पोजीशन से हम बचे भी। आप चाहते तो कई लोग ये सोचेंगे यार यहाँ से तो हम शॉर्ट ही कर देते, हमने यहाँ से बाय किया होता, यहाँ तक लॉन्ग करते, फिर हमारा चौदह डॉलर का प्रॉफिट होता, यहाँ से हम शॉर्ट मार देते तो यहाँ तक हमें फिर प्रॉफिट हो जाता, पर ऐसा नहीं है। जितना दिखने में आसान लगता है ना, जब आप एग्जीक्यूशन के पार्ट पर आओगे तो आपको डिफिकल्टी लगेगी वहां पर। अब चलते थोड़ा सा और आगे, ठीक है, ये सिनेरियो आपको समझ में आ गया। थोड़ा सा अब आगे चलते हैं। देखिए अब हम आपको लॉन्ग के बारे में बताया था, अब शॉर्ट के बारे में देखिए। यहाँ पर आपको लाल लाइन दिखा रही है, ठीक है। आप कहोगे यार एंट्री ले लेते हैं यहाँ पे, तो भाई बढ़िया पोजीशन दिख रही है हमें। आ, मैं थोड़ी सी लाइन लेता हूँ। देखिए इस पोजीशन इसने हमें शॉर्ट के लिए बोला, ठीक है। और यहाँ पर हमारा स्टोकेस्टिक भी अभी देखिए हमें बता रहा है कि शॉर्ट कर सकते हो आप, क्योंकि इसने यहाँ पर ही ऑलरेडी क्रॉस दे दिया है, क्रॉस ओवर हो चुका है, ये रेड ऊपर और ग्रीन नीचे, पर अभी ये 80 से ऊपर है। जब तक 80 से नीचे या किस पोजीशन पर आया है, देखिए यहाँ पर इस पोजीशन पर, इस पोजीशन पर यहाँ पे इसने हमें तीन कंफर्मेशन दे दी, 80 से नीचे क्रॉस ओवर, ठीक, और साथ में हरी लाल लाइन दोनों से नीचे। मतलब ये हमें स्टोकेस्टिक हमें कंफर्मेशन पूरी दे रहा है कि भैया कर दो काम, ठीक है। पर हम किसी सिंगल कंफर्मेशन पे काम नहीं करते। बाकी आपकी पोजीशन आपको यहाँ पर भी बता रही है कि भाई रेड है, आप एंट्री ले लो, पर हमें 200 ईएमए नहीं बता रहा अभी कि भैया शॉर्ट मारो, इसने हमें अभी भी नहीं बोला है कि भैया शॉर्ट कर दो, ठीक है। तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे, जब तक 200 ईएमए के नीचे नहीं जाता है हम कुछ नहीं करेंगे, वेट करेंगे, ठीक है। अदरवाइज क्या होगा, आपने यहाँ पर एंट्री ली, यहाँ पर पोजीशन आने के बाद सीधा बूम ठीक है, जैसे आपने यहाँ पर शॉर्ट करा, यहाँ तक पोजीशन आए, सीधा बूम। आप कंफर्म, आप कंफर्म कैसे करोगे? आप कंफर्म नहीं कर पाओगे तो फंस जाओगे, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा वेट करेंगे हम। हम चलते हैं यहाँ पर, हमें यहाँ पर पता चला कि भाई मार्केट अब नीचे आ गई है, ठीक है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं, तो हमें कंफर्मेशन इससे लेके इतनी दूर तक हमें कंफर्मेशन मिल रही है, यानी कि हमारा अगर प्रॉफिट का टारगेट अगर हम यहाँ से लेते और यहाँ तक आता तो करीब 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 एक पॉइंट चालीस परसेंट का लॉस हमें हो चुका है। अगर हम वहाँ से पोजीशन ले लेते तो हमें ज़्यादा प्रॉफिट होता, ठीक है। बट हम उसके हिसाब से नहीं सोचेंगे, हम इस इंडिकेटर को या इस setting को यूज़ करने का बस आपको मैं ट्रिक बता रहा हूँ, अदरवाइज इसमें लोग फंस जाएंगे। तो ये देखिए अब यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, आपने यहाँ से पोजीशन लगा दी शॉर्ट की, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी सारे इंडिकेटर आपको दे चुके हैं इंडिकेशन, आप यहाँ से शॉर्ट की पोजीशन लगाएंगे, ठीक है, यहाँ से मार्केट चल रही है, ठीक है। इस इंडिकेटर का पर्पज ये है बताने का, बट हम इससे भी ज्यादा सेफर साइड चलेंगे कि हम एंट्री सिर्फ वही लेंगे जहां पे हमें छह की छह पोजीशन हमें इंडिकेशन देती हो कि भैया अब मामला बढ़िया है, कर दो काम। समझ गए गाइस? पूरी तरह से जब हमें इंडिकेशन मिलेगी तभी हम पोजीशन लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे, वेट करेंगे। ये तो सिर्फ ईएनएस टोकन है, मार्केट में दसों हजारों टोकन है, जो अच्छा लगे उसमें एंट्री लीजिए, छोड़ दीजिए इसको। चलते हैं हम यहाँ पे 200 ईएमए के नीचे आपको कभी भी इस तरह की पोजीशन दिखाई देती है, रेड नीचे की तरफ फ्रेश कैंडल बन रही हो, बेस्ट पोजीशन है ये, ठीक है। हमें यहाँ पर एक कंफर्मेशन मिल गई, दूसरी कंफर्मेशन मिल गई हमें 200 ईएमए से नीचे है, यानी कि हमें इसने इंडिकेशन दे दिया कि यहाँ पर अपना काम कर सकते हो आप। अब चलते हैं आगे नीचे, स्टोकेस्टिक को भी तो चेक करेंगे भाई। ये देखिए ये रहा स्टोकेस्टिक भाई, देखिए ऊपर गया 80 से नीचे है और यहाँ पर क्रॉस पहली पिछली वाली कैंडल में इसने ऑलरेडी क्रॉस दिखा दिया है, देखिए करीब करीब यहाँ पर ही इसने क्रॉस दिखा दिया और ये इसके नीचे है, यानी कि हमें तीनों इंडिकेशन इस पॉइंट पर भी मिल गई है शॉर्ट की। कोई बात नहीं, ये तो हमारे लिए सबसे बेस्ट है, तो हमने यहाँ से शॉर्ट होगा। अब हम चलते हैं यहाँ तक, अभी हमारा यहाँ तक जो रिसेंट प्रॉफिट हुआ 2.13 का, यानी कि अगर हमने यहाँ पर 2.13 में 5 की लेवरेज ली होती तो हमारा प्रॉफिट होता करीब करीब साढ़े दस परसेंट का, ठीक है, साढ़े दस परसेंट का। अब यहाँ पर यार ये तो मामला ऊपर जा रहा है, है ना गाइज, ये तो ऊपर जा रहा है, तो कुछ नहीं, हमें वेट करना है, हमें करना है वेट। अब कैसे, यहां पर आपको मैं अब आपको री इन्वेस्टमेंट और मैक्सिमाइज गेन इसका भी तरीका बताऊंगा, प्रॉफिट बुकिंग और स्टॉप लॉस स्ट्रेटेजी का भी ट्रिक आप इस छोटे से स्टेप के अंदर सीखने वाले हो। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, पर आप अगर ये ट्रिक यूज कर ले तो ना I am hundred percent sure छप्पर फाड़ दोगे दोस्तों, कोई पेड ग्रुप करने की जरूरत नहीं। यहां पर आपने देखा इसने बाय का सिग्नल दे दिया है, गाइस समझ लीजिए बाय का सिग्नल दिया इसने। अब नीचे चलते हैं हम, स्टोकेस्टिक को भी चेक करेंगे। स्टोकेस्टिक ने भी अगर तीनों तरफ से इंडिकेशन दे दिया तो हम 50% क्वांटिटी सेल करेंगे, अदरवाइज वेट करेंगे। ये पहली इंडिकेशन हमें मिल गई, भैया ले लो। और पर हमारे पास ग्रीन कैंडल यहाँ बनी, तो यानी कि हम यहाँ पर करीब करीब कोशिश करेंगे इस कैंडल पर शॉर्ट में 50% प्रॉफिट बुकिंग की, ठीक है। ये कैंडल है, यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर क्रॉस ओवर हो चुका है, ग्रीन ऊपर रेड नीचे, और ये दोनों 20 वाली लाइन जो हमारी डैश डैश इसके ऊपर है, यानी कि इसने भी हमें इंडिकेशन दे दिया तीनों तरफ से, तीन इंडिकेशन स्टोकेस्टिक ने कि भैया कर दो काम, ठीक है गाइज। इसका अब क्या मतलब हुआ, हमने यहाँ पर 50% क्वांटिटी बेची, 50 अभी भी हमारे पास होल्ड है। वो कब सेल करनी होती है, जब 200 ईएमए के ऊपर कोई लाइन कैंडल बने, फ्रेश ग्रीन एरो आप, आपको दिखाई दे, ठीक है, तो तब आपको वहां पर अपनी बाकी जो 50% पोजीशन जो आपने होल्ड की हुई है उसे आप कर देंगे सेल। Simple is that. चलते हैं आगे। आपने यहां पर क्या कितना कितना अर्न करना, आपने हंड्रेड डॉलर इन्वेस्ट किए, आपका प्रॉफिट है 2.13%, ठीक है, और इसको मल्टीप्लाई बाई 5 करते हो आप, टू, two point thirteen into five, तो आपका जो प्रॉफिट गेन हुआ दस पॉइंट पैंसठ परसेंट। देखिए आपने ten point sixty five percent profit book किया, ठीक है, आपने 50% क्वांटिटी सेल कर दी, यानी कि आपको मोटा मोटा पचपन पॉइंट पचास करीब करीब पचपन पॉइंट पचास डॉलर आपने वहां से निकाल लिए, ठीक है। पर आपने क्या तो 50% आपका 50, यानी कि आपने जो अर्न किया इस ट्रेड में पाँच पॉइंट पचास डॉलर अर्न किए इस ट्रेड में 50% सेल करने के बाद, ठीक है, 111 करीब करीब 111.3, इसमें आपने 50% करीब करीब आपने इतना अर्न किया। अब चलते हैं सेकंड पार्ट पर। अभी आपने दूसरा, दूसरा आपका बचा हुआ अभी भी खेल, तो आप देखोगे यार अरे ये क्या हुआ यार, मैंने तो 50 बेच दी, ये तो इसने फिर दोबारा सेल बता दी, वो भी रेड के नीचे, ये तो अच्छा इंडिकेशन है। तो जब तक आपको बताया 50% आपको सेल करनी ही नहीं है जब तक कि आपको दूसरा इंडिकेशन ना मिल जाए ऊपर की तरफ बाय का। और साथ में हम चलते हैं यहां पर भी, ठीक है। अब आप ये देखिए, इसने 50 की जो आपको जो स्टोकेस्टिक की जो बीच की मिडल लाइन है 50 की लाइन बोलते हैं। देखिए आप यहाँ पर देख जाओगे तो 50 की लाइन है, अगर 50 की लाइन के नीचे ऐसा क्रॉस ओवर बनता है, ठीक है, तो वो भी हमें एक अच्छा इंडिकेशन देता है कि भाई यहाँ से आप शॉर्ट कर सकते हो। यानी कि हमें एक इंडिकेशन यहाँ मिला, ठीक है, दूसरी लाइन हमें रेड यहाँ पर बनी है, तो यानी कि यहाँ से हमें बाय का सिग्नल मिल रहा है। ये ग्रीन कैंडल थी तो ग्रीन पे कभी भी शॉर्ट नहीं करना है और रेड पे कभी भी लॉन्ग नहीं करना। तो यहाँ पर हमें इंडिकेशन मिला, यहाँ पर हमें दूसरी कैंडल ने भी कंफर्मेशन दे दी, क्रॉसओवर हो चुका है स्टोकेस्टिक में। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टोकेस्टिक ने भी क्रॉसओवर कर दिया है, ग्रीन नीचे है, रेड ऊपर है और 50 लाइन से नीचे है, और यहाँ पर भी रेड कैंडल है और यहाँ पर बाय का सेल का सिग्नल दे दिया, रेड लाइन है। अब, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, 50% हमने क्वांटिटी सेल कर दी थी, यानी कि हमने साढ़े पचास, साढ़े पाँच डॉलर अर्न कर लिए थे, ठीक है, यहाँ पर हमने सेल करने से शॉर्ट में। पर अब बाकी जो साढ़े पाँच डॉलर हम जो अर्न करें, हमारे पास जो साढ़े पचास डॉलर बचे हैं यहाँ पर, ठीक है, यानी कि पचपन पॉइंट पाँच डॉलर जो हमारे हमने यहाँ पर बचे थे वो पोजीशन हमने यहाँ लगा दी। इससे क्या हुआ, हमारे सौ डॉलर अब एक सौ पाँच पॉइंट पचास डॉलर बन गए हैं, यानी कि एक सौ पाँच डॉलर के आसपास अब हमने वैल्यू यहाँ पर अब हमारी शॉर्ट की पोजीशन चालू हो गई है। हम फंड लेके चले थे यहाँ पर इतना, पर हमारी स्ट्रेटेजी से हमने थोड़ा सा अगर मान के चलते पोजीशन ऊपर भी चली जाती तो प्रॉफिट भी बच जाता हमारा, हम एग्जिट भी कर जाते। अगर मान लेते हैं अगर ये नीचे आ गए तो हमने वही मैक्सिमाइज जो अपना गेन किया था उसको हमने रीइन्वेस्टमेंट किया और हमारी वैल्यू को, स्टॉक को, हमारा क्वांटिटी को बढ़ाया। और उसके बाद फिर आप देखेंगे यहाँ से क्या बढ़िया मज़ेदार वाली शॉर्ट चली है। अब की बार हमारा एक सौ पाँच डॉलर से यहाँ तक, अब इसने बाय का सिग्नल यहाँ दिया, देखिए दोस्तों आ, इसने बाय का सिग्नल हमें दिया है इस पोजीशन पर। अब हम यहाँ पे देखेंगे, देखिए हाँ ट्वेंटी से ऊपर इसने क्रॉस ओवर कर दिया है, देखिए यहाँ पर ट्वेंटी से ऊपर क्रॉस कर दी, यहाँ पे इंडिकेशन पर हम ग्रीन पर हमेशा पोजीशन को फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक करेंगे, यानी कि हमने अपनी प्रॉफिट बुक की इस पोजीशन पर, यानी कि यहाँ पर ही, ठीक है कोई नहीं, बराबर ही है ये, देखिए ये बराबर है, ये देखिए मैंने इसके बराबर कर दिया, यानी कि हमारा चार पॉइंट अट्ठारह परसेंट का प्रॉफिट हुआ। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, देखिए देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे की लाइनों पर मत जाइएगा, थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकती है। अब हमारे पास कितने डॉलर का इन्वेस्टमेंट था, इतना, ठीक है, फाइव एक्स लेवरेज थी। अब हमारा प्रॉफिट है चार पॉइंट अट्ठारह परसेंट, ठीक है, हम यहाँ पर लेके चलेंगे चार पॉइंट अट्ठारह इंटू पाँच, समझिए मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ, बीस डॉलर चार पॉइंट बीस पॉइंट नौ, यानी कि हमारा जो परसेंटेज प्रॉफिट अभी हमारा जो दिखाएगा बीस पॉइंट नौ के आसपास, यानी कि हमारा प्रॉफिट जो निकल कर आएगा बीस पॉइंट नौ डॉलर का प्रॉफिट निकल कर आएगा, ठीक है। अगर हम फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी सोल्ड कर देते हैं, ठीक है, एक एग्जांपल इक्कीस मान के चलती है, चलिए ओवरऑल इसको इक्कीस ले लेते हैं, इक्कीस डॉलर के प्रॉफिट, इक्कीस डॉलर के प्रॉफिट साइड पर अभी करीब करीब हमारा ये रिजल्ट दिखाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगर हमने फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी सेल भी कर दी, यानी कि आपका एक सौ इक्कीस डॉलर का फिफ्टी परसेंट, मोटा मोटा हम एक अंदाज़ा ले लेते हैं, एक सौ इक्कीस डिवाइडेड बाई टू, तो हम साढ़े साठ डॉलर हमने सिक्सटी पॉइंट फाइव डॉलर हमने विड्रॉ कर लिए हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप एक सौ इक्कीस डॉलर का फिफ्टी परसेंट जो भी साढ़े साठ डॉलर है, ठीक है, जो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आपने जो प्रॉफिट अर्न किया, मैं यहाँ पे थोड़ा सा सीधा सीधा कर देता हूँ, आपने जो अभी प्रॉफिट जो बुक कर लिया साढ़े ग्यारह डॉलर का आपने प्रॉफिट बुक कर लिया है, ये आपका प्योर इनकम है, यहाँ तक आपने जो किया है। बाकी अभी आपके पास फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी, अभी भी आपके पास सिक्सटी पॉइंट फाइव डॉलर की क्वांटिटी अभी भी बची हुई है, ठीक है, अभी भी आपकी बची हुई है, ठीक है, यहाँ तक अभी भी, अभी जो करंट एग्जिस्टिंग स्टेटस है उसमें आपके पास बची हुई है, यानी कि आपके अगर आप यहाँ पर सारे के सारे को सेल कर देते तो आप प्रॉफिट में रह जाओगे, बट हमने फिफ्टी परसेंट सेल किया, कोई बात नहीं, मान लेते कई बार ऐसा भी हो सकता है कि यार हमने सेल कर दिया फिर प्राइस और नीचे चला गया, कोई बात नहीं गाइस, कोई बात नहीं, प्रॉफिट तो बुक किया, उसके बाद और नीचे आएगा तो और अच्छी बात है, ठीक है, पर आपका लॉस तो नहीं हुआ, तो ये सोच के चलिए। स्ट्रेटेजी यूज करेंगे तो कभी लॉस नहीं खाएंगे, आपका लॉस कम से कम हो जाएगा, एटी से नाइन्टी परसेंट आप लॉस को कम कर सकते हैं, प्रॉफिट को गेन कर सकते हैं, ठीक है गाइज। तो ये था, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ एपीटी कॉइन का भी, आपको एक एग्जांपल दिखाना चाहूंगा।
नीचे की तरफ बाय दिया, लोगों ने ठोक दी बाय। मैंने आपसे क्या कहा, बाय ऊपर की तरफ ही करना, नहीं तो नहीं करना। शॉर्ट यहां से बना, ये ईएमए से ऊपर है, आपको शॉर्ट नहीं करना, वेट करिए। जबकि यहाँ पर इंडिकेशन ये दे रहा है, आपको इंडिकेशन दे रहा है, पर आपकी पोजीशन ओपन होती तो 50% पोजीशन क्लोज करनी थी, otherwise we will wait for new और फ्रेश एंट्री। यहाँ पर देखिए हमारे पास शॉर्ट का सिग्नल अच्छा बना, 200 ईएमए से नीचे की तरफ है, रेड कैंडल बनी, ग्रीन बनी, नहीं करेंगे शॉर्ट, ग्रीन बनी नहीं करेंगे शॉर्ट, रेड बनी, ठीक है भाई। यहाँ पर हमें क्रॉस ओवर हो चुका है, देखिए यहाँ पर इस पोजीशन पर, यहाँ पर देखिए क्रॉस ओवर, इसने यहाँ पर क्रॉस कर दिया है, नीचे की तरफ आ गई है। हमने यहाँ से शॉर्ट किया, हमारी पोजीशन गई यहाँ से लेकर और यहाँ तक, यानी कि एक पॉइंट इकहत्तर पाँच पाँच एक्स की लेवरेज लेंगे तो करीब करीब हमारा साढ़े सात परसेंट, साढ़े सात से आठ परसेंट का प्रॉफिट होगा। फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट यहाँ बुक करेंगे, ठीक है, कोई नहीं, फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक किया। अब उसके बाद देखोगे आप यहाँ पर लाइन ऊपर जा रही है, कोई नहीं, ये ऊपर की तरफ चली गई। आप देखोगे यहाँ पर ये इसके ऊपर आ गया, आपने फिफ्टी परसेंट पोजीशन को क्लोज कर दिया अपना, जो बाकी बची थी वो भी क्लोज, यानी कि आप पाँच सात परसेंट, सौ डॉलर में से पाँच सात डॉलर का प्रॉफिट कमा के या चार डॉलर कमा के बाहर आ गए। अब अब नेक्स्ट पोजीशन जो बनी वही एक सौ चार डॉलर जो आपके थे, आपने यहाँ से फिर से पोजीशन लगाने के लिए रेडी रही है, पर आपको शॉर्ट नीचे की तरफ नहीं बताया, वेट करेंगे हम, न्यू ट्रेड के लिए वेट करेंगे। जैसे यहाँ पर इसने बताया था, बहुत अच्छी ट्रेड नीचे तक गई है, यहाँ पर आपने ले ली होती, यहाँ से भी आपको तीनों इंडिकेशन मिल रही है, यहाँ से भी तीनों इंडिकेशन मिल रही है, तो आपका जो प्रॉफिट होता है यहाँ पर देखिए मोटा मोटा आपका जो प्रॉफिट होता है, एक एग्जांपल लेके चलते हैं यहाँ से, तो तीन पॉइंट तिरासी परसेंट का प्रॉफिट होता आपका, three point eighty three into five, उन्नीस साढ़े उन्नीस परसेंट का प्रॉफिट होता आपका। यानी कि अगर आपने सौ डॉलर लगाए तो एक सौ उन्नीस डॉलर आप अगर यहाँ पर सारे को भी सेल कर देते तो अब भी आप प्रॉफिट बना जाते, ठीक है। तो ये एक स्ट्रेटेजी है जिसके थ्रू आप डेली अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर सकते हो। इतनी डीप में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, एक भी पॉइंट इसके अंदर मिस नहीं किया है जो आपका नुकसान हो। हंड्रेड परसेंट आप अच्छा खासा पैसा कमाओगे। स्पोर्ट के बारे में भी जान लीजिए, स्पोर्ट में जाइए, स्पोर्ट के लिए आपको क्या करना होगा, वन आवर का टाइम फ्रेम चूज करना होगा गाइस, वन आवर का टाइम फ्रेम चूज करना है। ट्रिक वही यूज रहेगी जो आपको पहले बताई गई है, ठीक है, अदरवाइज आपको यूज करनी ही नहीं है। अगर आप वन एक्स से टू एक्स की लेवरेज लेना चाहते हैं तो सेम वही स्ट्रेटेजी यूज करनी है इसमें, और उसमें प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा होंगे। पाँच मिनट टाइम फ्रेम में फ्लक्चुअलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है, एक घंटे में आपको थोड़ी सी कम मिलेगी, यहाँ पर आपको प्रॉफिट का रेशियो ज़्यादा बताएगा। जैसे इसने शॉर्ट बताया, यहाँ से नीचे आया, आपने देखा पोजीशन देखी यहाँ पे सोलह परसेंट, उसके बाद भी देखिए नीचे जा रहा है, यहाँ तक देखिए कितना बढ़िया, अब उसके बाद भी नीचे ही जा रहा है क्योंकि किसी कैंडल ने भी ऊपर की तरफ क्लोजिंग नहीं दी है, और जब दी है आप यहाँ से एग्जिट कर सकते हो। फिफ्टी परसेंट आपने ही सेल मार दी, यहाँ से देखिए आप पच्चीस परसेंट सत्रह दिन में, क्या बुरा है, एक एक्स दो एक्स की लेवरेज से आप यहाँ पर भी अच्छा खासा प्रॉफिट गेन कर सकते हो। यहाँ पर इसने बाय का सिग्नल दिया, वेट करिए क्योंकि अभी तक नीचे एमएसीडी ने और स्टोकास्टिक ने इंडिकेशन नहीं दिया। जब ऊपर की तरफ आपको इंडिकेशन दे दे, ठीक है, ट्वेंटी से ऊपर, और यहाँ पे इससे टू हंड्रेड ई एम ए से ऊपर की तरफ आ जाए तो आप इसको में स्पॉट में भी बाय कर सकते हैं। आपको बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे, अगर आप ढूंढेंगे ज़रूर मिलेगी, दसों हज़ारों कोई ना, थोड़ा सा देखिए, हंड्रेड परसेंट आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो, इसी तरह की इन्फॉर्मेशनल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं और चैनल को फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम को भी ज़रूर फॉलो कर लीजिए। फिर लेकर आऊँ आपके लिए इसी तरह की informational educational video. Thank you very much.